ब्यूटी क्वीन आमरपाली को लोग इतने जादा पसंद करते हैं कि उनकी हर गतिविदी पर नज़र रखते हैं जी हाँ तभी तो उनके वेट से लेकर उनके मेकप तक की हर अपडेट जानने के लिए उनके फैंस बेताब रहते हैं ठीक ऐसे ही निरहुआ को भी आमरपाली का बड़ा ध्यान रहता है शूटिंग के दरान दोनों एक साथ लंच करते हैं साथ ही निरहुआ ने अपने ड्रसिंग सेंस में भी पहले से बहुत जादा बदलाव कर लिए हैं आप लोगों ने तो देखा ही होगा कि एक बार अविकिशन ने मीरिया के सामने कहा था कि आमरपाली पगला देली तोहरा के फर्म के सक्पर निरहुआ लंच करने के लिए बाहर से आमरपाली के लिए लंच मंगवाते हैं जबकि आमरुपाली अपना वेट लूज करने के लिए इतना वॉक आउट कर रही है। इन बातों को देखकर लगता है कि निरहुआ नहीं चाहते कि आमरुपाली पतली दिखे। खेर इसका ये भी कारण हो सकता है कि निरहुआ बाहर से खाना सभी के लिए मंगवाते हों क्योंकि उनका खुद का प्रोडक्शन हाउस है जहां कई लोग काम करते हैं। निरहुआ कई बार ये कहते भी नजर आजाते हैं कि आमरुपाली उन्हें हर लोग में बहुत अच्छी लगती हैं। हलाकि ये सच भी है क्योंकि आमरुपाली सिफ निरहुआ को ही नहीं बलकि सभी को हमेश अच्छी लगती हैं। Next 9 News Zone से ममता की रिपोर्ट